मैं प्रकाश आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने current heaven यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अपने स्वप्नों को साकार बनाना है, अपने हेवन को हेवन बना के रहना है। दोस्तों, जिस exam की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं बिल्कुल भी आप अच्छे ढंग से करिए और इतना मान के रहिए दोस्तों कि करंट अफेयर हर एक exam का बिल्कुल मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोर्शन होता है, क्योंकि करंट अफेयर केवल करंट अफेयर ही नहीं बल्कि यहाँ से स्टैटिक जीके भी आप सीखते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। मेरे प्यारे मित्रों, किस भारतीय संगठन ने पहली बार फ्री स्पेस क्वांटम कम्युनिकेशन का प्रदर्शन किया? तो आप बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होने वाला है दोस्तों। तो बता देंगे इसका राइट आंसर इसरो होने वाला है, option number B right answer. दोस्तों, free space quantum communication ISRO ने फोटान कण को एक जगह से दूसरे जगह भेजने की बिल्कुल भी सटीक और महारत हासिल कर ली है। इससे पहले यह उम्मीद इसके पास नहीं था, लेकिन इस सपने को इसरो ने साकार कर लिया। दोस्तों, आगे बात करते हैं तो जो जैसे कि जितने भी संदेश होते हैं, हैकर होते हैं दोस्तों, वह किसी भी संदेश को हैक करने में महारत हासिल किए होते हैं, लेकिन इसरो इसकी मदद से फ्री स्पेस क्वांटम कम्युनिकेशन की मदद से उन हैकरों को एक तरह से साइड कर दिया है दोस्तों, याद रखेंगे। अब इसरो की बात हुई है तो इसरो के बारे में जान लेते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का स्थापना कब हुआ था? तो बता देंगे 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत की अगर बात करें दोस्तों तो बता देंगे नवंबर, नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था, यह भी याद रखेंगे। तिरुवनंतपुरम में स्थित सेंट मेरी मैगडेलन चर्च के एक काम एक कमरे में हुई थी इसकी स्थापना, मतलब याद रखेंगे दोस्तों इसको। अब अगर बात करें लॉन्चिंग व्हीकल, अच्छा भारत में कितने हैं तो बता देंगे चार प्रकार के लॉन्चिंग व्हीकल हैं मित्रों। तो बताएंगे सबका नाम, तो बताएंगे पहला है A S L V, A S L V, A S L V three, एक है ए एस एल वी और एक है दोस्तों P S L V, P S L V और एक है G S L V, G S L V मित्रों। तो बताएंगे ए एस एल वी का full form augmented satellite launch vehicle, P S L V का full form polar satellite launch vehicle, G S L V का फुल फॉर्म बता देंगे जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल दोस्तों, याद रखेंगे। स्वदेशी तकनीक से निर्मित प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम बता दीजिए, तो आप बता देंगे आर्यभट्ट, 19 अप्रैल 1975 को यह लॉन्च हुआ था। सोवियत संघ जो यूएसएसआर है दोस्तों, उसका विघटन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, उससे लगभग 15 देशों का निर्माण हुआ था जो हमारे मध्य एशिया के हैं। तो यूएसएसआर के बैकानूर अंतरिक्ष केंद्र से इंटर कॉस्मोस कॉस्मोस प्रक्षेपण यान द्वारा हुआ था दोस्तों। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं जो बहुत ही exam में पूछा जाता है, आपके आगे आने वाले मैक्सिमम exam में पूछा जाएगा। चंद्रयान प्रथम की लॉन्चिंग कब हुई थी तो बता देंगे 22 अक्टूबर, 22 अक्टूबर दोस्तों उन 2008 में, 22 अक्टूबर 2008 में हुआ था। पी अगर आप बात करें दोस्तों, यह जो लॉन्च हुआ था किससे लॉन्च हुआ था, व्हीकल का नाम बता दीजिए तो बता देंगे P S L V C eleven, याद रखेंगे मित्रों। चंद्रयान दो की अभी दो साल पहले ही लॉन्च हुआ है। आ, कब इसका लॉन्च हुआ था दोस्तों बता देंगे 22 जुलाई 2019 को लॉन्च हुआ था, दो बजकर तिरालीस तिरालीस अपराह्न, याद रखेंगे दोस्तों, अपराह्न पे लॉन्च हुआ था, यानी कि ए एम, ए एम याद रखेंगे मित्रों। अगर बात करें फिलहाल में इसरो के अध्यक्ष कौन है तो के सिवान है, हेडक्वार्टर कर्नाटक बेंगलोर में है। अभी हाल ही में व्योम मित्रा नाम की दोस्तों रोबोट, मतलब कि रोबोट बनाकर इसरो भेजने वाला है अंतरिक्ष में दोस्तों, यह भी चीज़ याद रखेंगे मित्रों। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आप सीखे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, फटाफट आप लोग इसे शेयर कर देंगे। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे दोस्तों, लास्ट तक बने रहिएगा। लास्ट में जैसे कि हमारा एक रोज का कार्यक्रम है कि आपको एक संगठन के बारे में और किसी एक महीने के सारे डे का रिवीजन कराना। दोस्तों ऐसे रिवीजन करेंगे तो आपका किसी भी एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, यह हम आपसे वादा करते हैं। यह करंट हेवन सिर्फ आपके लिए बनाया गया है मित्रों। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं, यहाँ से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलीमंजारो पर हाल ही में किन भारतीयों पर्वतारोहियों ने 24 घंटे रुककर रिकॉर्ड बनाया है मित्रों? बता देंगे कौन से भारतीय हैं तो बता देंगे इसका राइट आंसर जो हो जाने वाला है, दूसरे का राइट आंसर ए हो जाएगा, रोहतास खिलेरी एवं अनु यादव दोस्तों। जिसकी अगर बोला जाए दोस्तों किलीमंजारो की ऊंचाई कितनी है तो बता देंगे पाँच हज़ार आठ सौ बयासी मीटर है। यह कहाँ पे स्थित है तो अफ्रीका के तंजानिया देश में स्थित है। तंजानिया का कैपिटल डोडोमा है, करेंसी तंजानिया शिलिंग है दोस्तों, याद रखेंगे। अगर आपसे बोला जाता है दोस्तों नॉर्थ अमेरिका का सबसे लंबी श्रेणी श्रृंखला बता दीजिए तो बता देंगे रॉकीज, रॉकीज है दोस्तों, जिसकी सबसे ऊंची चोटी मैकिनले है, याद रखेंगे दोस्तों। अगर बोला जाता है पूरे विश्व की सबसे लंबी श्रृंखला वाला पहाड़ी कौन सा है पहाड़, तो बता देंगे पर्वत श्रृंखला दोस्तों, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला लगभग 6000 के आसपास में साउथ अमेरिका का एंडीज है दोस्तों, याद रखेंगे, जिसका सबसे ऊंची चोटी एकांकागुआ है दोस्तों, याद रखेंगे इसको। इसके बाद अगर और अफ्रीका के बारे में जानकारी लें तो अफ्रीका को अंध महाद्वीप कहते हैं। क्षेत्रफल के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा आपका कॉन्टिनेंट है दोस्तों। यहाँ पे लगभग छप्पन से चौवन, मतलब कि चौवन से छप्पन कंट्री है। यहाँ पे सबसे विश्व की सबसे बड़ी नदी नील नदी बहती है दोस्तों, याद रखेंगे। लगभग 6650 किलोमीटर इसकी लंबाई है, यानी कि 4132 मील, याद रखेंगे, दूरी यह तय करके मेडिटेरेनियन सी में अपना अस्तित्व खत्म कर देती है या फिर मिल जाती है। यही अफ्रीका महाद्वीप है जहाँ से, आ, जहाँ से कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा तीनों रेखाएं गुजरती हैं। पूछा जाता है भूमध्य रेखा कितने देशों से होकर गुजरती है अफ्रीका के, तो बता देंगे कांगो, कांगो गणराज्य, सोमालिया, केन्या, नाइजीरिया, गैबोन दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों। अगर बात करें पूरे विश्व में दूसरी सबसे बड़ी नदी तो बता देंगे अमेजन, जो कि अपवाह के तंत्र से सबसे बड़ी नदी के नाम से जानी जाती है दोस्तों। इसकी लंबाई 6400 किलोमीटर है दोस्तों। इतनी बातें आप याद रखेंगे जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है मित्रों। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे दोस्तों। औपचारिक स्वदेशी भाषा ज्ञान प्रणाली स्कूल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर आप बता देंगे, इसका राइट आंसर हो जाने वाला है दोस्तों बी, बी यानी कि अरुणाचल प्रदेश दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश बता देंगे, अरुणाचल प्रदेश तीन देशों से अपना बॉर्डर शेयर करता है, भूटान, चीन, म्यांमार दोस्तों। इसी जगह भारत का सबसे पूर्वी सीमा है, याद रखेंगे। पूर्वी सीमा किस अक्षांश पर है दोस्तों सबसे, तो बता देंगे 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी, 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी पर है दोस्तों, याद रखेंगे। पूर्वी घाट की सर्वोच्च पिक बता देंगे दोस्तों जिंधागड़ा, क्या बताएंगे? जिंधागड़ा, जिंधागड़ा दोस्तों। जिंधागड़ा पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी के नाम से जानी जाती है, इसको आप याद रखेंगे दोस्तों। अगर बोला जाता है गारो खासी जयंतिया भी मेघालय में पड़ती हैं दोस्तों। हमारी जब ब्रह्मपुत्र नदी च्योमा लुंगडुंग ग्लेशियर से तिब्बत से होकर आती है अरुणाचल प्रदेश में, तो उसे दिहांग बोला जाता है, याद रखेंगे मित्रों। दिहांग किस नदी को बोला जाता है, तो बताएंगे ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में बोला जाता है, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। अगर बात करते हैं मणिपुर, मणिपुर में एक है दोस्तों मिलकर हिल्स है, मणिपुर की सबसे ऊंची चोटी के नाम से जानी जाती है मिलकर हिल्स, ये भी याद रखेंगे मित्रों, ठीक है। इतनी बातें अगर आप याद रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अब आगे चलते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर आप देखिए, इसका आंसर देखिए पहले। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा जा रहा है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों यह महाराष्ट्र सरकार द्वारा सम्मानित किया जाता है, इसे याद रखेंगे आप। महाराष्ट्र भूषण सम्मान द्वारा किसे सम्मानित, दोस्तों इसका आंसर बता देंगे, महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया, तो राइट आंसर इसका हो जाने वाला है। एक बार फिर से क्वेश्चन को अच्छे से समझकर इसका आंसर देंगे दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाने वाला चौथे का राइट आंसर बी हो जाने वाला, लता मंगेशकर दोस्तों। याद रखेंगे जो आशा भोसले जी हैं दोस्तों, श्री आशा भोसले जी श्रीमती, तो बता देंगे 2001 में इनको फिल्म फेयर अवार्ड, 2008 में इनको पद्म भूषण अवार्ड से नवाजी नवाजा जा चुका है। लता मंगेशकर 2001 में भारत रत्न मिल चुका है इनको दोस्तों। उन्नीस सौ उनहत्तर में पद्म भूषण से भी इनको सम्मानित किया जा चुका है। 1990 में पद्म विभूषण से भी इनको सम्मानित किया जा चुका है। अगर महाराष्ट्र की बात हुई है दोस्तों तो याद रखेंगे एक मई, एक मई को हम मजदूर दिवस के रूप में भी मनाते हैं और एक मई को महाराष्ट्र और गुजरात दिवस के रूप में भी मनाया जाता है दोस्तों। अगर यहाँ बात हुआ है भारत रत्ना की दोस्तों, तो याद रखेंगे भारत रत्ना की बात हुआ है तो भारत रत्ना का स्थापना बता देंगे उन्नीस सौ, तो तुरंत बताएंगे दोस्तों, भारत रत्ना की स्थापना बता देंगे दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में हुआ है। भारत रत्ना के साथ पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री तीनों की स्थापना एक ही दिन हुआ दोस्तों, याद रखेंगे। अगर बात करें भारत रत्ना किसी एक दिन, मतलब कि कौन सा डे था या फिर कौन सी ईस्वी थी जिस समय इसको बंद कर दिया गया था जनता जनता पार्टी द्वारा। यह पुरस्कार मात्र एक बार 1977 में दोस्तों मोरारजी देसाई के पीएम के पीएम के पीएम रहते हुए यह एक बार बंद हुआ था, जिस समय कह लीजिए कि 1980 से फिर से यह स्टार्ट होता है और 1980 से स्टार्ट होते ही सबसे पहले किसको दिया गया दोस्तों? तो याद रखेंगे सबसे पहले दिया गया था हमारे मदर टेरेसा को, जब 1980 से स्टार्ट होता है। लेकिन भारत रत्न सबसे पहले तीन लोग को दिया गया है भारतीय में, याद रखेंगे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन। मित्रों इतनी बातें याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव बेहद आसान क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप बता देंगे। हाल ही में भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बता देंगे दोस्तों, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, संजीव कुमार। दोस्तों संजीव कुमार हाल ही में भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण के अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नवीनीकरण ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने किस शहर के किस शहर में ग्राम उजाला योजना शुरू की है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा वाराणसी। हमारे वाराणसी में याद रखेंगे दोस्तों यह चीज़ स्टार्ट हुआ है। ग्राम उजाला योजना में मात्र दस रुपये में दोस्तों एलईडी बल्ब वितरित किया जाएगा दोस्तों। यह बहुत ही सस्ते प्राइस पर वितरित किया जाएगा दोस्तों। याद है आपको जब स्टार्टिंग में एलईडी पहल स्टार्ट हुआ था तो उस समय घर घर में, कॉलेजेस में, स्कूल्स में, जितने भी विद्यालय हैं प्राइमरीज, सब जगह इसको सरकार के मुहिम के थ्रू वितरण किया जाता था फ्री में दोस्तों। इस वजह से क्योंकि इसमें जो होती है एनर्जी यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम मात्रा में लॉस होते हैं, याद रखेंगे, और उजाला भी पर्याप्त मात्रा में होता है। तो इस चीज़ को अब याद रखेंगे। नवीनी ऊर्जा मंत्री पहले कौन है तो आर के सिंह बता देंगे मित्रों, यहाँ से आप इस चीज़ को याद रखेंगे। ठीक है मित्रों, अगर आपसे पूछा जाता है कि प्रकाश जावड़ेकर को कौन सा मंत्री पद दिया गया है तो बता देंगे पर्यावरण, वन सूचना और प्रसारण मंत्री दिया गया है। पीयूष गोयल को रेल मंत्री, वाणिज्य मंत्री, रेल मंत्री और वाणिज्य मंत्री का मंत्रालय मिला हुआ है। धर्मेंद्र प्रधान को पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और स्टील मंत्रालय इनके पास है दोस्तों। मुख्तार अब्बास नकवी के पास अल्पसंख्यक मंत्रालय है दोस्तों, यह भी याद रखेंगे। प्रहलाद जोशी संसदीय कार्य मंत्री, कोयला और खान मंत्रालय इनके पास है दोस्तों, यह भी याद रखेंगे। महेंद्र नाथ पांडे दोस्तों याद रखेंगे कौशल विकास मंत्री के नाम से, मतलब कि इनका मंत्रालय कौशल विकास मंत्रालय इनके पास है। ये चीज़ याद रखेंगे। बहुत सारे मंत्रालय हैं, आपको इसी तरह रोज रिवीजन कराते रहेंगे, आप लोग लास्ट तक बने रहिए। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं तो हाल ही में कितने हेक्टेयर में फैला जम्मू कश्मीर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खोला गया दोस्तों?
तो बता देंगे सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जो खोला गया है वो कितने हेक्टेयर में खोला गया है, तो बता देंगे 30 हेक्टेयर दोस्तों। Question number B right answer हो जाएगा। 2007 में ट्यूलिप गार्डन सबसे पहले यहाँ पे खोला गया था, याद रखेंगे। यहाँ के उस समय 2007 में पीएम थे गुलाम, गुलाम नबी आज़ाद दोस्तों, याद रखेंगे। इस समय जो सीएम, सॉरी उस समय जो सीएम थे दोस्तों, उस समय गुलाम नबी आज़ाद थे, लेकिन अभी हाल में यह 5 अगस्त 2019 को विघटित करके, मतलब कि 370 में कुछ मुख्य आर्टिकल थे उसको ख़त्म करके, उसको कह लीजिए कि अप, अप्रभावित कर कर भारत, भारत के पूरे संघ में जम्मू कश्मीर को मिला लिया गया। यहाँ पे आपका आईपीसी जो आपका इंडियन पीनियल कोड है सब कुछ यहाँ पे लागू होगा। और यहाँ पे ज़मीन भी आप ले सकते हैं, यहाँ पे निवास भी कर सकते हैं, यहाँ पे अपने घर भी बना सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे घूमने तो पहले भी जाया करते थे, अब भी जा सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे 22 ज़िले हैं। इसका जो बंटवा मतलब कि इसमें जो इसको केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था 5 अगस्त 2019 को बनाया गया था। लद्दाख को इससे अलग करके, ये भी चीज़ आप याद रखेंगे दोस्तों। लद्दाख में मात्र 2 डिस्ट्रिक्ट हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर में अगर पीओके वाला पार्ट ऐड कर लें तो 28 ज़िले हो जाते हैं। वैसे अगर देखें तो फिलहाल में 22 ज़िले हैं मित्रों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे, हाल ही में कहाँ 73 आयुष स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों का उद्घाटन किया गया? तो बता देंगे दोस्तों इसका राइट आंसर आठवें का हो जाने वाला है सी। सी आपका सी, सॉरी दोस्तों सी, सी आपका राइट आंसर हो जाने वाला है जम्मू कश्मीर दोस्तों। डल झील, बुलर झील, हेरात उत्सव यहाँ का कह लीजिए यहाँ मनाया जाता है, हेरात उत्सव के नाम से यहाँ पे मनाया जाता है। चिनार दिवस भी यहीं पे मनाया जाता है दोस्तों, याद रखेंगे। जम्मू कश्मीर के मुख्य राष्ट्रीय उद्यान की अगर बात करें तो पहले यहाँ पे हेमिस राष्ट्रीय उद्यान हुआ करता था, हेमिस हाई राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों, यह अब लद्दाख में है। याद रखेंगे भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हेमिस हाई राष्ट्रीय उद्यान इस समय है। किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, दचीगम, सलीम अली यहीं का राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ये चीज़ याद रखेंगे इतनी जैसी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में एएफसी महिला एशिया कप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? तो बता देंगे नौवें का राइट आंसर हो जाने वाला है आपका, नौवें का राइट आंसर बी हो जाने वाला है दोस्तों, भारत करेगा, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर दस, दस की तरफ चलते हैं। हाल ही में छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया दोस्तों? तो बता देंगे मध्य प्रदेश के खजुराहो में किया गया है मित्रों, याद रखेंगे। मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी दोस्तों, ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। मध्य प्रदेश की भाषा हिंदी है, राजधानी भोपाल है, भोज यहाँ की एक ताल है जिसे भोज ताल के नाम से जानते हैं। जिलों की संख्या 51 है। सीमा से लगे हुए राज्य हैं यूपी, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़। यहाँ की साक्षरता 69.3% है। लिंगानुपात 931 वर्ग किलोमीटर है, याद रखेंगे दोस्तों। राजकीय वृक्ष बरगद, राजकीय पशु बारहसिंघा, राजकीय पक्षी दूधराज, यहाँ के विधानसभा 230 सीट है विधानसभा में, राज्यसभा में 11 सीट है, लोकसभा में 29 सीट है दोस्तों। यहाँ के उच्च न्यायालय जबलपुर में है, यह भी याद रखेंगे। प्रथम राज्यपाल पट्टाभी सीतारमैया, प्रथम मुख्यमंत्री दोस्तों पंडित रविशंकर शुक्ल। सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला यहाँ का बालाघाट है दोस्तों। ये सारी बातें आप याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यह क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए, आप इसका आंसर बताएंगे। ठीक है मित्रों, हाल ही में भारत और किस राज्य यानी किस देश के बीच सिंधु समझौता आयोग एक सौ सोलहवीं बैठक नई दिल्ली में संपन्न हुआ? इसका राइट आंसर आप करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं अपने एक संगठन के बारे में। आज बात करेंगे आसियान के बारे में दोस्तों। आसियान, आसियान का फुल फॉर्म अगर देखा जाए तो क्या हो जाएगा, तो बता देंगे दोस्तों, आसियान का फुल फॉर्म हो जाने वाला है आपका South East Asian Association of South East Asian Nation दोस्तों, Association of South East Asian Nation याद रखेंगे। इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों बता देंगे, इंडोनेशिया के जकार्ता में है दोस्तों। इसके जो, अ, कर्ज के गठनकर्ता देश थे मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड थे और इंडोनेशिया भी था। यहाँ के मतलब इसमें कितने देश अभी शामिल हैं तो बता देंगे 10 देश, 10 यानी कंट्री शामिल है दोस्तों। इतनी बातें आप याद रखेंगे। अब हम बात कर लेते हैं अपने एक किसी भी, अ, मतलब अगले माह के मुख्य डे की बात कर लेते हैं प्रमुख, जैसे विश्व वन्य जीव तीस मा-, तीन मार्च को, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस दोस्तों 4 मार्च को मनाया जाता है, रा-, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को, के ओ सुरक्षा बल दिवस की स्थापना दोस्तों याद करिए 10 मार्च को, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को, विश्व टीबी दिवस 24 मार्च को, ग्रामीण डाक जीवन बीमा दिवस 24 मार्च को, बांग्लादेश का राष्ट्रीय दिवस अगर बोला जाता है तो 26 मार्च को मनाया जाता है, विश्व थिएटर दिवस दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है 27 मार्च को, विश्व जल संरक्षण दिवस दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है 22 मार्च को मनाया जाता है, भगत सिंह, सुखदेव एवं राजगुरु की शहीदी दिवस, शहादत दिवस दोस्तों 23 मार्च को मनाया जाता है, जो भी हाल ही में संपन्न हुआ है। याद रखेंगे दोस्तों। इतनी बातें नहीं, आप इसे शेयर करिएगा और अपने भाइयों से जरूर इसको शेयर करेंगे दोस्तों, उनका भी हेल्प करेंगे आप। धन्यवाद मित्रों।